इस वीडियो में हम देखेंगे freedom sanitary napkins का एक डेमो और verify करेंगे कि freedom sanitary napkins कितने बढ़िया तरीके से fluid या blood को absorb कर सकता है जिससे कि mensis के इन दिनों में females को बहुत अच्छा comfort प्रोवाइड हो सकता है तो इस डेमो के लिए हम ले रहे हैं market का एक sanitary napkin और ये है हमारा freedom sanitary napkin दोनों napkins में हम 50 ml रंगीन पानी डालेंगे और देखते हैं कि कौन सा napkin जादा अच्छे तरीके से fluid को absorb कर सकता है तो मैं एक syringe ले रहा हूं और इसमें मैं भर रहा हूं तकरीबन 50 ml colored water रंगीन पानी और सबसे पहले मैं market के sanitary napkin के ऊपर ये डालता हूं so आप देखेंगे कि जैसे जैसे मैं इसको डाल रहा हूं it takes a second before it goes inside the napkin और अब इसकी absorption बहुत slow हो चुकी है आप देख रहे हैं कि पानी अब अंदर और नहीं जा रहा क्योंकि इसकी absorb करने की limit खतम हो चुकी है कितना uncomfort महसूस करती होंगी वो females menses के दिनों में जब वो कुछ ऐसे napkins यूज़ करती है dryness maintain नहीं हो सकती और अगर dryness maintain नहीं है तो hygiene भी maintain नहीं रहेगा अब हम डालेंगे यही fluid तकरीबन 50 ml मोदे क्या के freedom sanitary napkin में देखते हैं क्या फर्क होगा moody care freedom sanitary napkins में है eight layers of absorption and protection यह बहुत आसानी से fluid को absorb कर लेता है dryness maintain रखता है आप देख रहे हैं कि कितना easily यह सारा पानी इसके अंदर जा चुका है in fact 50 ml क्यों थोड़ा सा और पानी डालते हैं because यह कोई आम napkin नहीं है यह है moody care का freedom sanitary napkin so इसमें मैं 25-30 ml रंगीन पानी in fact मैंने 30 ml से भी ज़्यादा रंगीन पानी और भरा है और यह सारा मैं इसके उपर डाल देता हूँ तो market के competition में तो हमने डाला सिर्फ 50 ml लेकिन moody care freedom sanitary napkin में हम डाल रहे हैं 80 ml colored water और in fact एक और फरक आप देखें कि हमने market के competition napkin में पहले डाला इसके पास जादा समे रहा fluid को absorb करने के लिए लेकिन freedom sanitary napkin में हमने पानी बाद में डाला तो इसके पास बहुत कम समेरा fluid को absorb करने के लिए लेकिन अब हम verify करेंगे कि इन में से किस napkin की absorption power जादा है तो यह देखने के लिए हम लेंगे दो tissue papers और यह tissue papers हम इन napkin के उपर रख देंगे और equal force के साथ हम इसको press करते हैं देखते हैं क्या होता है सो मैं equal force दे रहा हूँ दोनों napkins के उपर और आईए अब हम tissue paper उठा के देखते हैं कि क्या फर्क है जो market का sanitary napkin है उसके उपर tissue paper एकदम गीला हो चुका है बिल्कुल भी dryness नहीं है एकदम गीला है जो यह दिखाता है कि market का sanitary napkin ने fluid को अच्छे तरीके से absorb नहीं किया आप देख रहे हैं tissue paper एकदम गीला है in fact मेरा हाथ भी एकदम गीला हो चुका है लेकिन अगर हम देखें इस tissue paper को जो हमने press किया था मौदी किया freedom sanitary napkin पे वो एकदम सूखा है एकदम dry है जो कि यह दिखाता है कि freedom sanitary napkin ने कितने बढ़िया तरीके से 80 ml fluid को absorb किया और अगर मैं इसके उपर अपना हाथ दुबारा प्रेस करूँ तो कुछ भी पानी मेरे हाथ के उपर नहीं आ रहा so heavy blood loss के दिनों में भी freedom sanitary napkin absorption बहुत बढ़िया तरीके से करता है fluid की dryness को maintain रखता है और hygiene को maintain रखता है और मेरे हिसाब से freedom sanitary napkins को promote करना हम सब की social responsibility भी है thank you so much जुद है जुझ तरीके से अ了 I encuentra से क्टे爵 मेरे क्रोपका मेरे मेरे है पालें मेरे मेरे अ क्या भी है जुद भी Passion